आपकी स्क्रीन के सामने आप लोग एक शख्स को देख रहे होंगे, इन्हें मणिपुर का दोबारा मुख्यमंत्री बनाया गया है। आप सभी लोग मणिपुर को भी देख लीजिए, ये आपको मणिपुर दिख रहा है, इसकी राजधानी इम्फाल है। और मणिपुर को आप देखिए कि राज्य बनाया गया था कब? 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास में इंडिया में मर्ज किया गया था। और यहाँ अगर आप देखें तो आपको विधानसभा में 60 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में दो सीटें हैं। इसकी सीमा की बात करें तो आप देखेंगे म्यांमार से इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है, और राज्यों में देखें तो नागालैंड से भी इसकी सीमा लगती है, मिजोरम से भी लगती है और असम से लगती है। ठीक है, तो यहाँ का मुख्यमंत्री बनाया गया है किन्हें? n biren singh को। और आपको बता दूं ये पहले फुटबॉलर भी रहे हैं और पत्रकार भी रहे हैं, उसके बाद राजनीति में इन्होंने हाथ अपनाया हुआ है। तो चलिए इनके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेते हैं n biren singh के बारे में। आपको इनकी पिक्चर दिख ही रही है, दिख रही है, देखिए हैं n biren singh. अगर हम लोग इनके पूरा नाम देखें तो नोंगथोम्बम बिरेन सिंह इनका नाम है। नोंगथोम्बम बिरेन सिंह इनका पूरा नाम है। देखिए क्या रहता है कि जब पूर्वोत्तर भारत, खासकर नागालैंड देखिए, मणिपुर देखिए, इन क्षेत्रों में इस तरह के नाम रखे जाते हैं। और इनकी जन्मतिथि की बात करें तो 1 जनवरी 1961 में इनका जन्म हुआ था। इम्फाल मणिपुर में इनका जन्म हुआ था। इनकी पत्नी की बात करें तो हे एनो देवी इनकी पत्नी का नाम। इनके बेटे की बात करें तो एन अजय सिंह इनके बेटे का नाम है। और इनकी शिक्षा की बात करें तो एन, n biren singh मणिपुर विश्वविद्यालय कांचीपुरम से पढ़े हुए हैं। बीए किया हुआ है इन्होंने। क्या किया हुआ है? बीए किया हुआ है। और भारतीय, आप सभी जानते हैं कि भारतीय राजनेता हैं, पूर्व में फुटबॉल खिलाड़ी भी रहे हैं और पत्रकार भी रहे हैं। और आप देखें अगर इनकी राजनीतिक यात्रा अगर आप लोग देखें तो 2002 में वह डेमोक्रेटिक रिवोल्यूशनरी पीपुल्स पार्टी में शामिल हुए थे। 2002 में आप देखेंगे हिंगांग निर्वाचन क्षेत्र से मणिपुर विधानसभा के लिए उन्हें एक उम्मीदवार के रूप में चुना गया था। पहली बार ये 2002 में विधायक बने थे। 2003 में वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हो जाते हैं। किसमें? कांग्रेस में। 2004 में आप देखेंगे कि वह सतर्कता राज्य मंत्री के रूप में नियुक्त थी और बाद में सिंचाई, बाढ़ नियंत्रण, युवा मामले और खेल मंत्री भी बने थे। फिर आप देखेंगे 2007 से 2012 की मणिपुर विधानसभा चुनाव में अपनी विधानसभा सीट इन्होंने बरकरार रखी। 2012 में okram ibobi singh मणिपुर के तत्कालीन मुख्यमंत्री ने उन्हें मंत्रिमंडल मंत्रिमंडल पद से बर्खास्त कर दिया था। और बारह सत्रह अक्टूबर 2016 को उन्होंने कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे दिया था और बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए थे। फिर आप देखेंगे कि तेरह मार्च 2017 को उन्हें मणिपुर में भाजपा विधायक दल के नेता के रूप में चुना गया था। और आप सभी जानते हैं कि जिसे किसका विधायक दल का नेता चुन लिया जाता है उसे ही मुख्यमंत्री बना देते हैं। तो मार्च 2017 को उन्होंने मणिपुर के बारहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। फिर आप देखेंगे मार्च 2020 में, आप सभी जानते हैं अभी हाल ही में मणिपुर में चुनाव हुए, इसमें भी आप देखिए बीजेपी को बहुमत मिला है। तो यहाँ भी उन्होंने मणिपुर के तेरह मुख्यमंत्री तेरहवें मुख्यमंत्री के रूप में फिर से शपथ ली हुई है, यानी कि मणिपुर के दोबारा मुख्यमंत्री चुने गए हैं वो, ठीक है, बनाए गए। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि अगर मुख्यमंत्री आपको बनना है तो या तो विधानसभा का सदस्य होना चाहिए या विधान परिषद का। लेकिन आप सभी जानते हैं कि मणिपुर में विधान परिषद नहीं है। और आपको बता दूं एक और बात, अगर आप लोग किसी भी सदन के सदस्य नहीं है, ना विधानसभा के ना विधान परिषद के, तब भी आप लोग मुख्यमंत्री बन सकते हैं। लेकिन छह महीने के अंदर आप लोगों को किसी एक सदन से सदस्य होना अनिवार्य रहता है, ठीक है। और इसके कई उदाहरण आपको देख जाएंगे। उद्धव ठाकरे आपने देखा होगा, महाराष्ट्र के जब मुख्यमंत्री बनाए गए वो किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे। पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी चुनाव हार गई थी, लेकिन आप सभी ने देखा है कि वो मुख्यमंत्री बनी रही थी। लेकिन छह महीने के अंदर आपने देखा होगा कि उन्हें मुख्यमंत्री या विधानसभा एक सीट खाली करवाई थी उन्होंने, उस पर दोबारा चुनकर आई हुई हैं। ये विवाद में भी गए छब्बीस जन छब्बीस फरवरी 2021 को मणिपुर के मुख्यमंत्री n biren singh ने अपने फेसबुक अकाउंट पर एक तस्वीर शेयर की, जिसके बाद उनके खिलाफ विवाद खड़ा हो गया था। दरअसल उस तस्वीर में उनके स्वागत के लिए स्कूल के सारे बच्चे घुटने के बल सिर झुकाए बैठे उनका स्वागत करते हुए नजर आ रहे थे। जिसके बाद मुख्यमंत्री ने ने लिखा कि मैं मणिपुर लोगों की संस्कृति और परंपराएं देखकर गौरवान्वित हूं, क्या गजब का अनुशासन है। लोगों ने इस तस्वीर पर कमेंट करते हुए लिखा कि अगर आपको ऐसी ऐसे रिवाज निभाने निभाते लोगों को देखना है तो आप आदरपूर्वक थाईलैंड चले जाएं, वहां के राजा बन जाए। हर चीज की एक सीमा होती है। आप रेड कारपेट पर चल रहे हैं और बच्चे आपसे दूर गंदी जगह में घुटने के बल सिर झुकाए बैठे हुए, शर्मनाक है। इसके बाद आप देखेंगे कि इनकी काफ़ी आलोचना की गई थी। आप देखिए हम लोकतांत्रिक देश हैं और आप देखिए उन्हीं के वोटों से आप चुनकर आ रहे हैं। तो यही कहानी है n biren singh की। अभी तक जो सफ़र इनका रहा है, आगे किस तरह का रहता है, इसके लिए आप लोग सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं। और मैं कहता हूँ न्यूज़पेपर पढ़ते रहिए, टीवी चैनल्स देखते रहिए, सब कुछ देश दुनिया में क्या चल रहा है मालूम चलता रहेगा। और भी कोई हो तो बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। किसी और का नाम अगर किसी और के बारे में आपको जानना है, क्योंकि देश में जो भी चर्चा में रहता है, दुनिया में जो भी चर्चा में रहता है, उसके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देखते रहते हैं। आप लोग एंजॉय करते रहिए, हम लोग मिलते रहेंगे।